हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? मैं शुभम पुरोहित, आपका Geography एजुकेटर, स्वागत करता हूं आपके favourite YouTube channel Magnet Brains पर। Magnet Brains जो कि फेमस है पूरे इंडिया में क्वालिटी कंटेंट सिस्टमेटिकली प्रोवाइड करने के लिए, जहां पर आपको किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक की सभी कक्षाएं मिलती हैं इंग्लिश मीडियम में, और छठवीं से लेकर बारहवीं तक हम आपको प्रोवाइड करते हैं हिंदी माध्यम में सभी कक्षाएं। साथ ही साथ अगर आप ई नोट्स और ई बुक्स लेना चाहते हैं तो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। हम लोग कक्षा ग्यारहवीं की बुक जिसका नाम है भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत, इस बुक को पढ़ रहे थे। इस बुक का जो सेकंड चैप्टर है जिसका नाम है पृथ्वी की उत्पत्ति एवं विकास, इस चैप्टर को हम लोगों ने पढ़ना स्टार्ट कर लिया था। इस चैप्टर में अब, अब तक हम लोगों ने देखा कि ब्रह्मांड की उत्पत्ति किस तरीके से हुई, ब्रह्मांड की उत्पत्ति के संबंध में कुछ आरंभिक विचारधाराएं हम लोगों ने पढ़ी। इसके बाद कुछ आधुनिक आधुनिक विचारधारा जिसमें जो मेन थी वो थी बिग बैंग थ्योरी, हम लोगों ने बहुत अच्छे से जो थी समझी। इसके बाद हम लोगों ने पढ़ा कि किस तरीके से तारे बने, किस तरीके से ग्रहों का निर्माण हो गया, और हम लोगों ने पृथ्वी के उद्भव या उत्पत्ति को भी बहुत अच्छे से समझ लिया। क्योंकि अब यहां पर हम लोगों ने पृथ्वी की उत्पत्ति समझ ली, तो अब हमें समझना है कि पृथ्वी पर जो स्थल मंडल है उसका विकास, स्थल मंडल मतलब जिस भाग पर हम लोग रहते हैं, कि स्थल मंडल का जो विकास है वो किस तरीके से हुआ। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को पुरानी जो वीडियोस हैं वो बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। अगर आप लोगों को ये वाली वीडियो जो है अच्छे से समझनी है तो आप उन पुरानी वीडियोस को बहुत अच्छे से देख लें, नहीं तो यहां पर आपको जो चीजें लिखी होंगी वो बहुत अच्छे से क्लियर नहीं होंगी। आइए समझ लेते हैं। ग्रहाणु व दूसरे खगोलीय पिंड, ग्रहाणु व दूसरे दूसरे खगोलीय पिंड ज्यादातर एक जैसे ही घने और हल्के पदार्थों के मिश्रण से बने हुए हैं। ठीक है, ग्रहाणु किसको बोलते हैं? छोटे पिंडों को ग्रहाणु बोलते हैं, ये मैं बता चुका था। तो दूसरे जो खगोलीय पिंड ज्यादातर एक जैसे ही घने और हल्के पदार्थों के मिश्रण से बने हैं। उल्काओं के अध्ययन से हमें इस बात का पता चलता है कि बहुत से ग्रहाणुओं के इकट्ठे होने से ग्रह बने। उल्काओं के अध्ययन से, उल्काओं के अध्ययन से आप लोगों ने देखा होगा जो उल्का पिंड जो है कभी-कभी पृथ्वी पर आकर टकरा जाते हैं, पृथ्वी पर आकर गिर जाते हैं। उनके अध्ययन से हमें पता चलता है, जब रिसर्च करते हैं हम लोग तो हमें पता चलता है कि बहुत से ग्रहाणुओं के इकट्ठे होने से, मतलब छोटे छोटे पिंडों के इकट्ठे होने से ही क्या बने ग्रह। जब ग्रहों की उत्पत्ति हम लोगों ने पढ़ी थी तभी मैंने आप लोगों को बताया था कि बहुत छोटे छोटे जो पिंड हैं, ये छोटे छोटे जो पिंड हैं वो धीरे धीरे क्या करते हैं, आपस में पास आते जाते हैं। आपस में पास आते आते ये इतने ज्यादा ठोस हो जाते हैं कि किसका निर्माण हो जाता है, निर्माण हो जाता है ग्रहों का। तो ये प्रोसेस है ग्रहों के निर्माण होने की। सबसे पहले जो छोटे छोटे कण होते हैं जिन्हें हम ग्रहाणु बोलते हैं वो दूर दूर होते हैं, वापस में वाप, आपस में एक दूसरे के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण एक दूसरे के पास आते हैं, संघनित होते हैं और जो है एक नवीन शेप जो है, कठोर जो शेप है वो क्रिएट हो जाता है या बन जाता है, जिसे हम लोग ग्रह बोलते हैं। पृथ्वी की संरचना भी ऑब्वियसली इसी प्रकार हुई होगी, क्योंकि पृथ्वी भी तो ग्रह है ना, पृथ्वी ग्रह भी इसी तरीके से बना है। जब पदार्थ गुरुत्व बल के कारण संहत हो रहा था, मतलब अपने पास आ रहा था, तो उन इकट्ठा होते पिंडों ने पदार्थ को प्रभावित प्रभावित किया, इससे अत्यधिक ऊष्मा जो थी वो उत्पन्न हुई। तो जैसे जैसे पिंड जो थे वो आपस में आए, आपस में आए तो भाई टकराएँगे भी, उनके मध्य जो होगा घर्षण बल भी वो काम करेगा, तो घर्षण बल काम करेगा, टकराने से क्या हुई, ऊष्मा उत्पन्न हुई। यह क्रिया लगातार जारी रही और उत्पन्न ताप से पदार्थ जो थे वो गलने और पिघलने लगे। तो ये जो ऊष्मा थी या जो ये जो कण थे आपस में जैसे ही पास आ रहे थे तो इससे ऊष्मा उत्पन्न होगी। जब ऊष्मा उत्पन्न होगी तो जो पदार्थ जो होंगे यहां पर इसकी सतह पर मौजूद होंगे तो ऑब्वियसली वो पिघलेंगे और गलेंगे। ऐसा पृथ्वी की उत्पत्ति के दौरान भी हुआ और पृथ्वी की उत्पत्ति के दौरान जो थे तुरंत बाद जो है हमें इस तरीके की घटनाएं जो थी वो देखने को मिलती हैं। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये वाली जो स्लाइड है वो बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। अत्यधिक ताप के कारण पृथ्वी आंशिक रूप से द्रव अवस्था में रह गई और तापमान की अधिकता के कारण ही हल्के और भारी तत्व, भारी जो घनत्व के मिश्रण वाले पदार्थ घनत्व के अंतर के कारण अलग होना शुरू हो गए। तो जैसे जैसे ताप बढ़ाना तो ताप में अंतर के कारण जो थे किसी भाई ऑब्वियसली जो आ, आप यदि किसी चीज को गलाएंगे तो गलने के कारण जो है घनत्व और ताप डिफरेंस के कारण बहुत से प्रोडक्ट जो होंगे वो अलग अलग हो जाएंगे। तो जैसे ही पृथ्वी पर जो था या कणों के टकराने से ताप जो था बढ़ा पूरी पृथ्वी का, तो उसमें जो कण थे जिनका घनत्व अलग अलग था तो वो सेम घनत्व वाले कण एक पास आ गए और डिफरेंट या अलग घनत्व वाले कण थे वो थोड़े दूर चले गए। और ये इन, इनका जो सेपरेशन होता है इसी को हम लोग बोलते हैं अलगाव। इसी अलगाव से भारी पदार्थ, भारी पदार्थ कौन से, जैसे लोहा, इसी अलगाव से भारी पदार्थ पृथ्वी के केंद्र में चले गए। तो भारी पदार्थ जो थे वो कहां पर चले गए, पृथ्वी के केंद्र में चले गए और हल्के पदार्थ पृथ्वी की सतह और ऊपरी सतह की तरफ आ गए। आप लोगों ने देखा होगा जब कोई चीज रोटेट करती है तो जो भारी हो, जैसे आप मान लीजिए बाल्टी में पानी घुमाएंगे और उसके अंदर जो यदि कंकड़ पत्थर होंगे तो आप लोग देखेंगे कि वो बीच में चले जाएंगे और ऊपर सतह पर क्या हो जाएगा, हल्का पदार्थ जो है वो ऊपरी सतह पर आ जाएगा। तो इसी अलगाव से भारी पदार्थ, जैसे भारी पदार्थ में लोहा हम लोग एग्जाम्पल के तौर पर समझ सकते हैं कि लोहा जो था वो पृथ्वी के केंद्र में आ गया और हल्के पदार्थ पृथ्वी की सतह या ऊपरी भाग की तरफ आ गए। समय के साथ यह और ठंडे हुए और ठोस रूप में परिवर्तित होकर छोटे आकार के हो गए। तो समय के साथ जो हल्के तत्व थे वो तो क्या हो गए, बाहर आ गए और ठंडे हो गए, लेकिन जो भारी तत्व थे वो क्या थे, अंदर थे। आज भी आप देख सकते हैं कि पृथ्वी के अंदर हमें कितना ताप जो था वो देखने को मिलता है। अंततोगत्वा मतलब लास्ट में क्या हुआ कि पृथ्वी की भूपर्पटी के रूप में विकसित हो गए। ये जो तत्व थे, हल्के जो तत्व थे, वो पृथ्वी की भूपर्पटी, भूपर्पटी को इंग्लिश में बोलते हैं क्रस्ट, क्रस्ट के रूप में जो थे विकसित हो गए। ये देखिए आप बाहरी जो परत बनी हुई है, इस बाहरी परत को आप समझ सकते हैं, बाहरी जो परत है इसे बोला जाता है भूपर्पटी। क्या बोलते हैं, भूपर्पटी। हम हम लोगों को देखिए लेयर भी पढ़ना है कि पृथ्वी की परतें हम लोगों ने पढ़ा था कि विभिन्न परतों के रूप में जो है पृथ्वी पाई जाती है। तो पृथ्वी की भूपर्पटी के रूप में विकसित हो गए। हल्के व भारी तत्व पदार्थों के पृथक होने की इस प्रक्रिया को विभेदन बोलते हैं। देखिए समय के साथ हल्के और पदार्थ जो भारी पदार्थ हैं वो जो अलग हुए, इसी प्रक्रिया को हम लोग बोलते हैं विभेदन या डिफरेंशिएशन, याद रखिएगा। तो हल्के और भारी पदार्थों के अलग होने की इस प्रक्रिया को डिफरेंशिएशन कहा जाता है। चंद्रमा की उत्पत्ति के दौरान भीषण संघट मतलब जायंट जो इंपैक्ट के कारण पृथ्वी का तापमान पुनः बढ़ा और फिर ऊर्जा उत्पन्न हुई और यह विभेदन का दूसरा चरण था। बोला जा रहा है, देखिए यहां पर थोड़ा सा टिपिकल लैंग्वेज लिखी हुई है, मैं आप लोगों को बता देता हूं कि चंद्रमा की उत्पत्ति कैसे मानी जाती है, कि चंद्रमा किस तरीके से बना। भाई ग्रह तो हम लोगों ने पढ़ लिए कि ग्रह किस तरीके से बने, लेकिन चंद्रमा किस तरीके से बना, क्योंकि चंद्रमा तो एक उपग्रह है। तो चंद्रमा की उत्पत्ति के दौरान भीषण संकट से माना जाता है कि पृथ्वी से एक कोई जो पिंड था वो टकराया होगा। तो पृथ्वी जो है, मान लो ये पृथ्वी है, इससे कोई पिंड जो था वो टकराया होगा और पृथ्वी के टक, इस, कोई पिंड के टकराने से पृथ्वी का कुछ हिस्सा जो था वो अलग हो गया। पृथ्वी का जो कुछ हिस्सा था, मान लीजिए कुछ हिस्सा जो है मैं बना देता हूं ये इस तरीके से, पृथ्वी का जो कुछ हिस्सा था वो अलग हो गया और ये धूल कण या कुछ अन्य पदार्थ थे वो क्या हो गए, अलग हो गए। और अलग होने के बाद जैसे देखिए कोई पिंड पृथ्वी से टकराया होगा तो ऑब्वियसली तापमान बढ़ा होगा कि नहीं बढ़ा होगा, तो तापमान जो था वो दो बार बढ़ा। एक बार पहले जब पृथ्वी का निर्माण हो रहा था उस प्रक्रिया में जब भारी तत्व जो थे बीच में आ गए, हल्के तत्व बाहर आ गए, बाहर हो गए। और दूसरे समय कब बढ़ा, जब बढ़ा जब कोई एक जायंट पिंड या बड़ा जो पिंड था वो पृथ्वी से टकराया और उसका जो कुछ हिस्सा था वो अलग हो गया और बाद में यही हिस्सा क्या बन गया, चंद्रमा बन गया। तो चंद्रमा की उत्पत्ति के दौरान भीषण संघर्ष से, संघर्ष मतलब टकराहट से पृथ्वी का तापमान पुनः बढ़ा और फिर ऊर्जा उत्पन्न हुई और यह विभेदन का कौन सा चरण था, यह चरण था दूसरा। विभेदन की इस प्रक्रिया द्वारा पृथ्वी का पदार्थ अनेक परतों में, पृथ्वी का जो पदार्थ था वो अनेक परतों में अलग हो गया। पृथ्वी के धरातल से क्रोड तक कई परतें पाई जाती हैं। हमें पता है कि पृथ्वी में अलग-अलग जो है घनत्व की कुछ परतें जो है हमें देखने को मिलती हैं। बेसिकली पृथ्वी पर तीन परतें पाई जाती हैं, आप लोगों को याद रखना है। एक परत होती है जिसे बोला जाता है भूपर्पटी, क्या बोलेंगे, भूपर्पटी। एक परत होती है बीच की जिसे बोला जाता है मेंटल, या इंग्लिश में बोलेंगे प्रवार। क्या बोलते हैं, प्रवार या फिर मेंटल। भूपर्पटी को इंग्लिश में बोला जाता है क्रस्ट। क्या बोलते हैं, crust, crust, C R U S T, crust, ठीक है। इंग्लिश में प्रवार को बोला जाता है मेंटल, क्या बोलते हैं, मेंटल। तो क्रस्ट, मेंटल एंड, और जो लास्ट में जो परत होती है जहां पर भारी पदार्थ इकट्ठा होते हैं, जहां तापमान बहुत ज्यादा होता है, उसे बोला जाता है कोर। क्या बोला जाता है, कोर। और इंग्लिश में इसे बोलेंगे क्रोड। क्या बोलेंगे, क्रोड। तो ये कोर को दो हिस्सों में हम लोग बांट सकते हैं, आंतरिक कोर और बाह्य कोर। कौन सी, आंतरिक कोर और बाह्य कोर। वैसे तो मेंटल को भी बांट सकते हैं, इनर मेंटल और आउटर मेंटल, ठीक है। लेकिन आप लोगों को यहां पर कोर का वर्गीकरण जो है वो दिया गया। मैंने आप लोगों को क्या बताया कि विभेदन की ये जो प्रक्रिया हुई, जब तापमान बढ़ा या सबसे शुरू में जब पृथ्वी घूम रही थी तो भारी पदार्थ अंदर आ रहे थे, हल्के पदार्थ जो थे बाहर जा रहे थे। फिर चंद्रमा की उत्पत्ति के समय जब कोई पिंड जो था पृथ्वी से टकराया, तापमान बढ़ा, तो ये जो प्रक्रिया हुई ना, इन प्रक्रिया द्वारा पृथ्वी का पदार्थ जो था वो अनेक परतों में अलग हो गया। पृथ्वी के धरातल से क्रोड तक हमें कई परतें दिखाई देती हैं। तीन परतों के नाम आप लोगों को याद रखना है, कौन कौन से, भूपर्पटी, मेंटल, भूपर्पटी, मेंटल और कोर, या भूपर्पटी, प्रवार और कोड हम लोग समझ सकते हैं। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये वाली स्लाइड बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। जैसे कि भूपर्पटी जिसे हम लोग बोलते हैं क्रस्ट, मेंटल यानी प्रवार, और बाह्य क्रोड और बाह्य, ये क्रोड जो है वो तो एक ही है, बस उसको दो पार्ट में हम लोग लिख लिए हैं, बाहरी और आंतरिक, ठीक है। पृथ्वी के ऊपरी भाग से आंतरिक भाग तक पदार्थ का घनत्व जो होता है वो बढ़ता जाता है। मतलब पृथ्वी के ऊपरी भाग से अगर हम लोग यहां से चलना स्टार्ट करें, बाहर से चलना स्टार्ट करें, और जैसे जैसे हम लोग जो है अंदर जाएंगे अब जो घनत्व है वो बढ़ता जाता है। भाई ऑब्वियसली प्रेशर पड़ेगा, प्रेशर पड़ेगा तो कण पास पास आएंगे, पास पास आएंगे तो भाई घनत्व तो बढ़ेगा ही ना। तो पृथ्वी की भूपर्पटी से आप क्रोड की तरफ जाते हैं तो पृथ्वी पर जो घनत्व है या परतों पर जो घनत्व है या अंदर की तरफ जो घनत्व है वो हमें ज्यादा देखने को मिलता है। तो इसी तरीके से हम लोगों ने यहां पर यह समझा कि स्थल मंडल का जो विकास था वो किस तरीके से हुआ। हम लोगों ने जो है स्थलमंडल के विकास यानी evolution of lithosphere भी बोलते हैं हम लोग इसमें, ये हम लोगों ने बहुत अच्छे से क्लियर कर दिया है। तो मैग्नेट ब्रेन्स इन्हीं जटिल से जटिल बातों को आसान भाषा में समझाने का काम आप लोगों के लिए करता है। हम लोग सीबीएसई बोर्ड के साथ Delhi board, Bihar board, UP board, MP board और राजस्थान बोर्ड में आप लोगों के लिए क्लासेस लेकर आए हैं। वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश की क्लासेस भी मैग्नेट ब्रेन्स पर चलाई जा रही हैं। www.magnetbrains.com ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है जिसका इंटरफेस आप पीछे देख सकते हैं। डे टू डे अपडेट्स के लिए आप हमारे सोशल मीडिया चैनल्स को भी फॉलो कर सकते हैं। जिन सोशल मीडिया चैनल्स पर हम उपलब्ध हैं वो है YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram और व्हाट्सएप चैनल। बस आपको करना क्या है, इन सभी चैनल्स को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। अगर आज की ये वीडियो आप लोगों को पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करने के साथ अगर कोई चीज़ आप लोगों को समझ में नहीं आती है, किसी चीज़ में डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। ई नोट्स और ई बुक्स के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं, वहां से आप लोगों को एक्सेस मिल जाएगी। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.